Hello students, welcome again to learn with dritiman. आज हम करने वाले हैं syllabus के अकॉर्डिंग जो नए टॉपिक हैं, जिसमें हमारी जो फोर्थ यूनिट है पॉलिटी की। तो मैंने आपको बताया था कि आपके syllabus में जो भी नए टॉपिक हैं वो हम कंप्लीट करेंगे। जैसे हमने बीमा और बैंकिंग प्रणाली का हर एक टॉपिक जो है वो उस यूनिट का कंप्लीट कर लिया था। तो फोर्थ यूनिट में आपके बाल अधिकार और बाल संरक्षण, ये नया टॉपिक है। इसके अलावा एक और टॉपिक है इसी यूनिट का, लोकतंत्र में निर्वाचन और मतदाता जागरूकता, तो ये भी हम कंप्लीट करेंगे। तो आज क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में नहीं है, बल्कि मैंने टॉपिक ही आपको समझाने के लिए यहाँ पर लेकर आई हूँ, ताकि आपको हर चीज समझ में आ सके, ठीक है। उसके बाद हम जब ये नए टॉपिक जो पूरे हो जाएँगे तो हम इससे संबंधित क्वेश्चन आंसर सीरीज भी करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं बाल अधिकार एवं बाल संरक्षण। तो यहाँ हम बालक के जो अधिकार हैं, जो उनके संरक्षण के लिए हमारे संसद ने, हमारी सरकार ने जो प्रावधान किए हैं, उन्हीं की हम बात यहाँ पर करेंगे। उसी से रिलेटेड जो अधिनियम है, संशोधन है, वो सभी हम याद करेंगे। तो हमारा जो मौलिक अधिकार है भाग तीन, उसके अंतर्गत किस अनुच्छेद में बाल संरक्षण की बात कही गई है? नीति निर्देशक तत्व भाग चार, जिसमें हम 36 से इक्यावन तक पढ़ते हैं, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, तो उसमें कौन-कौन से अनुच्छेद में यह बात जोड़ी गई है? मूल कर्तव्यों जो कि भाग चार कै के अंतर्गत है, तो वहां पर बाल संरक्षण की बात जो है किस अनुच्छेद में की गई है? तो सभी आपको एक ही जगह पर मिल जाते हैं, तो यहाँ आपको याद करने में आसानी होगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। अनुच्छेद 24 जो है वह मौलिक अधिकार, इसके अंतर्गत यह अधिकार है कि 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों को कारखानों या खदानों में कार्य करने की अनुमति नहीं होगी, यानी कि उनका अधिकार है कि वह यहाँ पर कार्य नहीं करेंगे। तो यह हमें कहाँ देखने को मिलता है? यह अनुच्छेद 24 के अंतर्गत, जो कि शोषण के विरुद्ध अधिकार को बतलाता है, जिसमें हम देखते हैं कि 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों की बात कही गई है। तो आपको बिल्कुल ये एक एक चीज जो है वो याद रखनी है, क्योंकि आपके एग्जाम में ऐसे ही प्रश्न पूछे जाएंगे कि कौन से अनुच्छेद में कौन सी बात लिखी गई है। इसके बाद मौलिक अधिकारों में यदि हम बात करते हैं तो अनुच्छेद 21 ए, जो कि छियासीवें संविधान संशोधन 2002 के अंतर्गत जोड़ा गया है, जो कि हम पहले भी पढ़ चुके हैं। यहाँ भी बाल संरक्षण की बात है, वो किस तरीके से है कि जो 6 से 14 वर्ष के बच्चे हैं उनको निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा जो है वो उपलब्ध कराई जाएगी। तो यह मौलिक अधिकार है, यह मूल अधिकार है बच्चों का। यदि वह 6 से 14 वर्ष के हैं तो उन्हें निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्राप्त होगी, ठीक है। तो ये दोनों अनुच्छेद जो हैं, अनुच्छेद 24 और अनुच्छेद 21 ए, ये बाल संरक्षण की बात करते हैं, जो कि हमारे मौलिक अधिकार के अंतर्गत हम पढ़ते हैं। नेक्स्ट, नीति निर्देशक तत्व जो है, यानी कि राज्य के जो राज्य के लिए है ये गाइडलाइन कि उनको बाल संरक्षण के लिए क्या-क्या करना है। अनुच्छेद उनतालीस च यह कहता है कि बच्चों को स्वतंत्र वातावरण और सुविधाएँ जो है वो उपलब्ध कराई जाएगी। तो ये राज्य के लिए एक निर्देश है, ये उनके लिए कोई बाध्यता नहीं है, लेकिन उनके लिए एक निर्देश है कि बच्चों को वो स्वतंत्र वातावरण और सुविधाएँ उपलब्ध कराएगा। तो अनुच्छेद उनतालीस च इसके अंतर्गत हम ये पढ़ते हैं। अनुच्छेद 45 वही कहता है कि जो 0 से 6 वर्ष के बच्चे हैं, यानी कि जन्म से 6 वर्ष के, तो उन बच्चों को पूर्व प्राथमिक शिक्षा व स्वास्थ्य सेवाएँ ये उपलब्ध कराई जाएँगी। ठीक है, तो ये तो है राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत अनुच्छेद उनतालीस च और अनुच्छेद 45, जिसमें बच्चों के संरक्षण की ही बात कही गई है। नेक्स्ट अब देखते हैं मूल कर्तव्यों, जो कि भाग चार क के अंतर्गत हम पढ़ते हैं अनुच्छेद इक्यावन के, जिसमें हम ग्यारह मूल कर्तव्यों को पढ़ते हैं। तो जिसमें लास्ट जो मूल कर्तव्य है, जो कि छियासीवें संविधान संशोधन 2002 के अंतर्गत ही जोड़ा गया है, तो उसमें ये हमारा मूल कर्तव्य है, हमारा यानी माता-पिता या संरक्षक का मूल कर्तव्य है कि वह 6 से 14 वर्ष के बच्चों को शिक्षा प्राप्त कराने की पूर्ण अवसर प्रदान करेंगे। ठीक है, तो ये चीज हमने जब मौलिक अधिकार में पढ़ी थी तो वहाँ पर मूल अधिकार है बच्चों का कि उन्हें प्राप्त हो। यही चीज हमने मौलिक कर्तव्य में पढ़ी कि माता-पिता का ये दायित्व है कि वो बच्चों को यह सुविधाएँ जो है वो उपलब्ध कराएँ, यह शिक्षा जो है वह उपलब्ध कराएँ। तो इसीलिए जो छियासीवां संविधान संशोधन 2002 है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आपको ये जो पाँचों अनुच्छेद हैं बिल्कुल बहुत अच्छे से याद होने चाहिए। मौलिक अधिकार अनुच्छेद 24 और अनुच्छेद 21 ए, जिसमें हम बालक की संरक्षण की बात कर रहे हैं। नीति निर्देशक तत्व अनु-, अनुच्छेद उनतालीस च और अनुच्छेद 45, उसके बाद मूल कर्तव्य अनुच्छेद इक्यावन का। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ये पाँचों बहुत अच्छे से याद रहने चाहिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो नई शिक्षा नीति 2019 है उसमें आरटीई शिक्षा का अधिकार, जिसमें बारहवीं कक्षा तक, ठीक है, बारहवीं कक्षा तक यानी तीन वर्ष से 18 वर्ष तक, प्राथमिक से लेकर और बारहवीं कक्षा तक शिक्षा की घोषणा की गई है। ठीक है, तो सभी को शिक्षा प्राप्त हो, इसीलिए सरकार द्वारा ये प्रावधान किया गया है कि जो नई शिक्षा नीति 2019 है उसका क्या कहना है, पूछा जा सकता है एज तीन से 18 वर्ष, पहले हमने पढ़ा था 6 से 14 वर्ष, लेकिन अब उसे बढ़ाकर कर दिया है तीन से 18 वर्ष, यानी बारहवीं कक्षा तक। तो यहाँ पर शिक्षा का अधिकार जो है वो लागू करने की घोषणा की गई है। इस लाइन को भी आपको बहुत अच्छे से याद रखना है।
अब हम देखते हैं कि संसद द्वारा जो लागू किए गए हैं, जो अधिनियम बनाए गए हैं, संसदीय अधिनियम, तो वहाँ पर कौन-कौन से अधिनियम जो है वो बनाए गए हैं बाल संरक्षण के लिए। खान अधिनियम उन्नीस सौ बावन, इसमें देखिए नाम से ही पता लग रहा है खान से संबंधित है, यानी खदानों से संबंधित है, और हम बात कर रहे हैं बाल संरक्षण की। इसका अर्थ यही है कि बालकों को खान में कार्य करने के लिए निषेध होगा। चलिए पढ़ते हैं, लेकिन उम्र हमें ध्यान रखनी है 18 वर्ष से कम, ठीक है। 18 वर्ष से कम आयु के बच्चों को खदानों या जमीन के नीचे कार्य करने की अनुमति नहीं होगी, तो यह हमें खान अधिनियम उन्नीस सौ बावन के अंतर्गत मिलता है। नेक्स्ट है बाल श्रम निषेध अधिनियम 1986। अब बाल श्रम निषेध अधिनियम 1986 कहता है कि घरेलू इकाइयों को छोड़कर अन्य सभी जगह 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों को कार्य करने पर प्रतिबंध होगा। यहाँ पर ये बात बिल्कुल यह कही गई थी 1986 के अधिनियम के अंतर्गत कि जो घरेलू इकाइयाँ हैं, यानी जब कोई माता-पिता जो हैं जो कि किस, कहीं घरों पर कार्य करते हैं तो वो अपने साथ-साथ अपने बच्चों को भी कार्य में लगा लेते हैं, तो उन जगहों को छोड़कर यदि जैसे कोई होटल है, रेस्टोरेंट है या फिर अन्य कहीं जगह पर कार्य कर रहे हैं चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चे, तो ये बिल्कुल प्रतिबंध होगा, ये निषेध होगा, वहाँ कार्य नहीं कर सकते। तो ये अधिनियम ये कहता है। बाल श्रम निषेध अधिनियम 2006, अब ये उन्नीस सौ छियासी के अधिनियम में संशोधन नहीं किया गया, बल्कि बाल श्रम निषेध अधिनियम उन्नीस सौ छियासी को रिप्लेस करके, इसको हटाकर, बिल्कुल हटाकर इसको नया अधिनियम लाया गया, बाल श्रम निषेध अधिनियम 2006। याद रखना है ये कोई संशोधन नहीं है, जो पिछला आपका अधिनियम है उन्नीस सौ छियासी उसको रिप्लेस करके आया ये बाल श्रम निषेध अधिनियम 2006। यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है। पहले 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों को कार्य करने पर प्रतिबंध था, अब यहाँ पर उम्र जो है वो बताई गई है 14 से लेकर 18 वर्ष के बच्चों को ज्वलनशील या विस्फोटकों जैसे जोखिम भरे कार्यों पर प्रतिबंध जो है वो लगाया जाएगा, ठीक है। और यदि कोई इस तरीके का कार्य जो है वो करवा रहा है तो उसे छह माह से लेकर दो वर्ष तक की सजा का प्रावधान किया गया है, या इसके अतिरिक्त पचास हजार रुपए तक का जुर्माना भी लगाया जा सकता है, ठीक है। तो यह अधिनियम जो है वह उन्नीस सौ छियासी को रिप्लेस करके आया है, जिसमें बिल्कुल कहा गया है कि चौदह से अठारह वर्ष के बच्चों को ज्वलनशील और विस्फोटक जैसे जोखिम भरे कार्यों पर प्रतिबंध लगाया जाएगा। यदि कोई ऐसा करते हुए पाया जाता है तो उसे छह माह से लेकर दो वर्ष तक की सजा या पचास हजार रुपए तक का जुर्माना भी लगाया जाएगा। अब बालकों के संरक्षण के लिए एक अधिनियम है पॉक्सो अधिनियम 2012, ठीक है, याद रखना है पॉक्सो अधिनियम 2012। यौन अपराधों से बच्चों का संरक्षण अधिनियम, ये अधिनियम जो है वह वो पीड़ित जो बच्चे होते हैं उनसे संबंधित जो प्रावधान है, जो अधिनियम है वो है पॉक्सो अधिनियम 2012। इसके अंतर्गत 18 वर्ष से कम आयु के बच्चों के संरक्षण की बात की गई है। उसके बाद है पॉक्सो अधिनियम। अब ये अधिनियम जो है वह 2012 में संशोधन करके 2019 में लाया गया। ठीक है? तो और हमने जो इससे पहले बात की थी बाल श्रम निषेध अधिनियम 2006 वह इसको हटाकर आया था। लेकिन अब हम जब पॉक्सो अधिनियम 2012 इसमें जो संशोधन किया गया तो पॉक्सो अधिनियम संशोधन 2019 के अंतर्गत सात वर्ष की सजा के स्थान पर, यहाँ पर केवल सात वर्ष की सजा थी, लेकिन यहाँ पर अब सात वर्ष की सजा को बढ़ाकर कर दिया गया दस वर्ष की सजा। छह वर्ष से कम पीड़ित बच्चे, छह वर्ष से कम आयु के जो बच्चे हैं जो कि पीड़ित हैं यौन अपराधों से, और उनके लिए क्या है, यदि कोई इस तरीके का पाया जाता है कोई व्यक्ति जो कि छह वर्ष से कम आयु के बच्चों को पीड़ित करता है तो उसे 20 वर्ष की सजा होगी। और यदि इससे भी गंभीर स्थिति होती है तो उसे मृत्यु दंड का प्रावधान भी किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट है बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006। बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006, इसके अंतर्गत यह प्रावधान किया गया कि जो लड़का है उसकी उम्र जो है वो 21 वर्ष होगी और लड़की की उम्र 18 वर्ष होगी। इस यदि इससे अधिक उम्र के बच्चे हैं तो वह बाल विवाह की श्रेणी में नहीं आएँगे। लेकिन यदि बच्चे जो हैं वो लड़का जो है वो 21 वर्ष की आयु से कम का है और लड़की 18 वर्ष से कम आयु की है और यदि उनका विवाह किया जा रहा है तो वह है बाल विवाह अधिनियम के अंतर्गत आएगा। ठीक है, तो बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006 के अंतर्गत वहां पर भी कड़े जो कानून है, कड़ी सजा जो है वह उसका भी प्रावधान है। लेकिन फिर भी हमारे समाज में ये चीज जो है वो अभी तक चली आ रही है और इसके लिए राज्य स्तर पर एक अधिकारी की नियुक्ति भी की गई है, तो इसे भी याद रखना है। और जो उम्र है लड़के की 21 वर्ष और लड़की की भी 21 वर्ष जो है वह इस पर भी विचार किया जा रहा है। लेकिन हमें याद रखना है, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006 के अंतर्गत लड़के की उम्र जो है वो क्या निर्धारित की गई है, 21 वर्ष, लड़की की क्या निर्धारित की गई है, 18 वर्ष। तो यहाँ तक हमने अपना टॉपिक जो है वो कंप्लीट कर लिया है। इससे बाहर आपका एक भी प्रश्न नहीं आएगा, आपको इसको बहुत अच्छे से एकदम ढंग से याद कर लेना है। चलिए मिलते हैं इसी तरीके से हमारे नेक्स्ट टॉपिक के साथ, जिसमें हम बात करेंगे लोकतंत्र में निर्वाचन व मतदाता जागरूकता। Thank you.